तो हे गाइज, कैसे हैं आप सभी, वेलकम आपका हमारे चैनल पर। तो guys, CDLU Chaudhary Devilal university की एक गुड न्यूज़ है। जितनी भी एडमिशन के लिए जो मेरिट लिस्ट लगनी थी वो लग चुकी है। अगर आप यूटीडी में एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो यूटीडी यूनिवर्सिटी टीचिंग डिपार्टमेंट की मेरिट लिस्ट आ चुकी है सभी। मैक्सिमम जो भी कोर्सेज हैं उनकी लग चुकी हैं और जो बाकी पेंडिंग रहती हैं वो भी लग जाएंगी, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कशन करेंगे ये जो मेरिट लिस्ट है वो कहाँ से आपको डाउनलोड करनी पड़ेंगी, ओके, और कब ये पब्लिश हुई है, ओके। तो सीधा हम चलेंगे CDLU की ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो जी हाँ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं अभी हम ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच चुके हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, देखिए आप जैसे ही थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करोगे यहाँ पे आपको इसका एक मेनू मिल जाएगा। यहाँ पे थ्री लाइंस दिख रही होंगी आपको, ठीक है। थोड़ा सा ब्लर होती हैं ये, ऐसा ही कलर इनका। तो फिर आपको यहाँ पे एक एडमिशन का टैब दिखेगा, एडमिशन टैब, ठीक है। उसके ऊपर आपको क्लिक करना है यहाँ पे इस एरो के ऊपर, ठीक है। ये नीचे ओपन हो जाएगा मेनू और यहाँ पर आपको ये देखिए ऑप्शन मिल जाएगा काउंसलिंग या मेरिट लिस्ट, ओके। तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको चलना है यहाँ से सीधा यूनिवर्सिटी टीचिंग डिपार्टमेंट के ऊपर, ओके। तो इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए नीचे स्क्रॉल करते ही आपको नज़र आएंगी। ए, सबसे पहले जो जारी हुई थी वो दिखा देता हूँ मैं आपको आज ही। तो जी हाँ, ये रही 27 तारीख को आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे 19 नंबर पे, 19 नंबर पे पहली जो मेरिट लिस्ट थी यहाँ पे ये थी MBA first merit list counselling 27/9/2022, okay. आपको क्या करना है, सीधा व्यू के ऊपर क्लिक करते ही वो मेरिट लिस्ट आपकी डाउनलोड हो जाएगी और उसको पीडीएफ में आप चेकआउट कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद एमबीए के बाद है देखिए MPA music instrument instrumental first merit list counselling list. उसके बाद MPA music vocal first merit list counselling list. उसके बाद MSc computer science, artificial intelligence and data science के अंदर। उसके बाद MA English first merit list आ चुकी है। उसके बाद MA JMC master of art and journalism and communication. उसके बाद एमए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की भी लग चुकी है। उसके बाद एमएससी केमिस्ट्री और MCA master of computer applications और उसके बाद है MA Punjabi, MA education, MSc zoology, MS MCom master of commerce first merit list. उसके बाद है एमएससी फूड टेक्नोलॉजी, उसके बाद एमएससी बायोटेक्नोलॉजी और एमएससी माइक्रोबायोलॉजी। उसके बाद है MA economics 2 year programme. उसके बाद है MSc physics first merit list और उसके बाद है लास्ट यहाँ पे एमए हिंदी, ठीक है। तो ये सब जारी हो चुकी हैं। उसके बाद भी कई लिस्ट आएंगी, आप वेट करते रहिए। मतलब जो जो आप वेट करेंगे और यहाँ पे रिफ्रेश करते रहेंगे आपको लिस्ट मिलती जाएंगी शाम तक, ठीक है।
और मैं आपको एक मेरिट लिस्ट डाउनलोड करके दिखा देता हूँ, एमएससी फिजिक्स की डाउनलोड कर लेते हैं। चलिए, तो ये डाउनलोड होगी, इसको अभी हम ओपन कर लेते हैं। तो ये देख पा रहे होंगे आप, देखिए एमएससी फिजिक्स के लिए डाउनलोड हो चुकी है, फर्स्ट काउंसलिंग की लिस्ट है। इसमें टोटल बच्चे देख लेते हैं कितने सेलेक्ट हुए हैं। फोर्टी फाइव स्टूडेंट की लिस्ट लगी हुई है। ओके, देख पा रहे होंगे आप, ठीक है। ए, हम एक बार आपको है ना जर्नल की एक बार कट ऑफ दिखा देते हैं। एक बार फर्स्ट में हरियाणा ओपन जर्नल की, हरियाणा ओपन ई डब्ल्यू एस की लगी हुई है सिक्सटी नाइन पे, ठीक है। और इसको जो वेटेज वगैरह मिली हुई है, मान लो इस कैंडिडेट को, इस स्टूडेंट को sixty nine point two four इसकी मेरिट लिस्ट थी और उसके बाद दस की इसको वेटेज मिली है और उसके बाद इसके हो गए seventy nine point two four, ठीक है। तो इसका एडमिशन हो चुका है। और उसके बाद हम चेकआउट कर लेते हैं। देखिए हरियाणा ओपन जर्नल की देख लेते हैं एक बार, नॉर्मल जो जर्नल कैटेगरी है। तो लास्ट जो कैंडिडेट है यहाँ पे हरियाणा ओपन जर्नल का, वो है 83 नंबर पे इसका एडमिशन हुआ है, 83.13 या 13 कह सकते हैं, ठीक है। और फर्स्ट जो स्टूडेंट है ऊपर देख लेते हैं टॉप में कौन है, ऑल इंडिया ओपन की यहाँ पे देख लेते हैं आखिर स्टूडेंट कितने पे सिलेक्ट हुआ है। ऑल इंडिया ओपन में यहाँ पे सिलेक्ट हुआ है ये कैंडिडेट 87.64, ठीक है। और टॉप में हरियाणा जर्नल का है 87.62। तो यहाँ पे ये स्कोर बना है टोटल, ये वेटेज मिल जाएगी। और यहाँ पे क्वालिफाइंग स्कोर है आपका। क्वालिफाइंग आप समझ रहे होंगे, मतलब जिस बेस पे आप एडमिशन ले रहे हैं, जैसे B A, B S C, B com जो भी है। तो एम एस सी फिजिक्स के केस में आपने बी एस सी की होगी, तो बी एस सी की जो स्कोरिंग है आपकी ये है। और उसके बाद वेटेज आपको पाँच नंबर, पाँच परसेंट या दस परसेंट जो भी एक्स्ट्रा मिले हैं आपके N C C, N S S और एक्स्ट्रा जो भी वेटेज होती है, मैक्सिमम I think दस नंबर ही मिलती है या दस परसेंट ही मिलते हैं, ठीक है। यहाँ पे टोटल स्कोर बन जाता है, ठीक है। तो वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और भी आप, आपको जो भी मेरिट लिस्ट देखनी है आप इसी तरीके से चेकआउट कर सकते हैं, सभी आपको मिल जाएंगी। इवनिंग तक आप चेक करते रहिए। तो चलिए वीडियो को क्विट करते हैं। Thanks for watching.